Hello everybody, welcome to my channel. This is Professor Evneet. So today I am going to teach you partnership और उसकी features क्या होती है। अगर आप लोग आज पहली बार मेरे चैनल पे आए हैं तो मैं आपको बता दूं, मैंने इससे पहले भी बिजनेस लॉ, कंपनी लॉ और Statistics की बहुत सी वीडियोस बनाई हैं। अगर आप लोगों ने वो वीडियोस नहीं देखी हैं तो मैं उसका लिंक ऊपर आई बटन, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स और पिन कमेंट्स में दे दूंगी, तो आप लोग चेक कर लीजिएगा। और हाँ, अगर आप लोगों को मोटिवेशनल स्टोरीज या मोटिवेशनल कोट्स देखना अच्छा लगता है तो मेरा एक और चैनल है जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी और पिन कमेंट्स में दे दूंगी, आप चाहें तो उसे सब्सक्राइब कर सकते हैं। So without wasting any time let's get started. Indian Partnership Act 1932, जो हमारी Partnership है वो Indian Partnership Act 1932 के अंडर गवर्न होती है। ये एक्ट हमारा फर्स्ट अक्टूबर 1932 से इन्फोर्स हो गया था, जिसमें सेक्शन 69 को छोड़ा गया था। मींस जो सेक्शन 69 है वो ठीक एक साल बाद इन्फोर्स में आया था, लेकिन बाकी जो एक्ट था वो 1932 में फर्स्ट अक्टूबर को इन्फोर्स हो गया था। अब ये सेक्शन 69 किस चीज के रिगार्डिंग था? ये था हमारा इफेक्ट ऑफ नॉन रजिस्ट्रेशन। वैसे तो Partnership को रजिस्टर कराना कंपलसरी नहीं है, ऑप्शनल है, आप करा भी सकते हैं, आप नहीं भी करा सकते। लेकिन इस सेक्शन में ये बताया गया था कि अगर आप Partnership को रजिस्टर नहीं कराते हैं तो उसका क्या असर होगा, उसके क्या इफेक्ट होंगे। तो ये वाला सेक्शन हमारा ठीक एक साल बाद 1933 से लागू हुआ था, जबकि बाकी जो एक्ट था वो 1932 फर्स्ट अक्टूबर को ही लागू हो गया था। ठीक है, अब Indian Partnership Act पहले क्या होता था, सारे इंडिया पे अप्लाई होता था, लेकिन जम्मू और कश्मीर पे नहीं होता था। लेकिन अब क्या है, अब ये जो Indian Partnership Act है ये पूरे इंडिया पे अप्लाई होता है, including Jammu and Kashmir also. वैसे तो इस एक्ट में सारी चीजें गिवन है, सारे मेजर्स गिवन है, लेकिन कई बार अगर ऐसी कोई सिचुएशन है, अगर इस एक्ट में कोई चीज ऐसी है जो नहीं मेंशन है, तो उस केस में हम किसको देखेंगे, हम इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट के प्रोविजंस को फॉलो करेंगे। Okay, next is meaning of partnership. Partnership का क्या मतलब है? Partnership का मतलब है कि लोग इकट्ठे होते हैं जिनका मकसद है प्रॉफिट कमाना। ठीक है, कि हम कुछ ऐसा बिजनेस करें जिससे हम प्रॉफिट कमाएं और उस प्रॉफिट को एक दूसरे के साथ शेयर करें। तो Partnership का बेसिक मीनिंग ये है। तो मैंने यहाँ पे दो मीनिंग लिए हैं, आप इनमें से कोई भी लिख सकते हैं। Partnership is an association of person with the object of jointly doing something, कि हम जॉइंटली कुछ करें ताकि हम प्रॉफिट कमा सके। और एक ये सेकंड मीनिंग भी मैंने गिवन दिया है, तो इन दोनों में से आप कोई भी लिख सकते हो। मतलब मकसद उनका प्रॉफिट कमाना होता है कि हम साथ में कुछ बिजनेस करें और प्रॉफिट कमाएं।
Next is definition of partnership. ये हमारी सेक्शन 4 के अंडर गिवन है। एक चीज़ मैं और बताना चाह रही हूँ, अगर तो आप मेरी वीडियो इंडिया से ही देख रहे हैं फिर तो आप इस सेक्शन को एज इट इज़ लिखेंगे, एक्ट को भी एज इट इज़ लिखेंगे। लेकिन अगर आप मेरी वीडियो इंडिया, अ, के अलावा किसी और कंट्री से देख रहे हैं तो फिर आप अपने कंट्री का एक्ट लिखेंगे, अपने कंट्री के ही सेक्शंस अलग होंगे। लेकिन ये होता है कि बीच में जो अंदर जो चीज़ें होती हैं कंटेंट्स, वो सब सेम ही होता है, ठीक है। तो आप समझ सकते हैं यहाँ से। तो partnership is a relation between persons who have agreed to share the profits of business carried on by all और any of them acting for all, ठीक है। तो जिनका मकसद होता है प्रॉफिट अर्न करना, ये वही चीज़ को उन्होंने दोबारा जो है वो अपनी लैंग्वेज में इसको लिख रखा है। डेफिनेशन जो है आपको एज इट इज लिखनी पड़ती है एग्जाम में। Next is characteristics of partnership. अब Partnership की Characteristics क्या होती है, तो यहाँ पे Features भी आ सकता है, एलिमेंट्स भी आ सकता है, तो कंफ्यूज नहीं होना, वो एक ही चीज़ होती है। ये भी हमारी सेक्शन 4 के अंडर गिवन है। अब हमारी Characteristics दो तरह की होती है, एक होती है स्टैट्यूटरी Characteristics जो हमारी Indian Partnership Act के अंदर गिवन है, ठीक है, और एक होती है जनरल Characteristics जो कि हमारी एक्ट के अंदर गिवन नहीं है लेकिन वो जनरली फॉलो होती है हमारी Partnership पे, ठीक है, जो एज इट इज लॉ में गिवन नहीं है लेकिन वो Partnership की Features होती हैं। हम एक एक करके ही पढ़ेंगे। सबसे पहली है हमारी स्टैट्यूटरी Characteristics। अब कई बुक्स में ये सेग्रीगेशन नहीं भी होगा, तो आप लोगों ने ऐसे नहीं सोचना कि मेरी बुक में तो नहीं है, मैं करूं या ना करूं, ये आपकी मर्जी है। कई बुक में स्टैट्यूटरी और जनरल इन्होंने सेग्रीगेट नहीं करा है, सिंपल सारी Characteristics दे रखी है, तो आप कैसे भी लिख सकते हैं। और हाँ, एक चीज़ और, मुझसे बहुत से स्टूडेंट्स ये पूछते हैं कि मैम हम आपकी वीडियो को एज इट इज़ एग्जाम में लिख सकते हैं, ऐसे ही लिख सकते हैं। तो ऑब्वियसली मैं आप वीडियो बनाती ही इस ढंग से हूँ ताकि आप एज इट इज़ उठा के ऐसे ही मटेरियल को वहाँ पे पेपर में लिख सकिए, ठीक है। तो ये चीज़ में आपने बिल्कुल कंफ्यूज नहीं होना है, आप पूरा एज इट इज़ लिखिए, आपको बहुत अच्छे मार्क्स स्कोर होंगे। तो स्टैट्यूटरी Characteristics हमारी ये 5 Characteristics हैं, हम एक एक करके डिस्कस करेंगे। आप चाहें तो अगर आपको अगर लॉन्ग क्वेश्चन आता है तो आप एक डायग्राम भी बना सकते हैं स्टैट्यूटरी Characteristics का, ठीक है, अगर आप उसे थोड़ा सा ज्यादा प्रेजेंटेबल करना चाहते हैं। First is more than one person. Obviously partnership तभी होगी ना अगर एक से ज्यादा इंसान होगा, तो मिनिमम Partnership करने के लिए दो लोग चाहिए मिनिमम, मतलब ज्यादा तो कितने भी हो सकते हैं लेकिन मिनिमम दो चाहिए, और मैक्सिमम 50 से ज्यादा नहीं होने चाहिए, मतलब मैक्सिमम 50 होने चाहिए, ठीक है, तभी आप Partnership जो है वो कर सकते हो स्टार्ट। क्योंकि अगर हमारा पार्टनर दो में से एक रह जाए सपोज, तो पार्टनर ऑटोमेट Partnership जो है वो ऑटोमेटिकली डिसॉल्व हो जाएगी, ठीक है, खत्म हो जाएगी। और अगर हमारे पार्टनर्स जो है वो, अ, 50 से ज़्यादा बढ़ गए तो हम Partnership को इलीगल, अ, मान लेंगे, क्योंकि इसकी मैक्सिमम लिमिट सिर्फ 50 ही है। क्लियर? तो ये बात ध्यान में रखनी है, मिनिमम 2 होने चाहिए पर्सन्स और मैक्सिमम 50।
Next is existence of business. तो Partnership हमेशा किसी बिजनेस के लिए ही की जाती है। अगर आप नॉर्मली Partnership करते हो बिना बिजनेस के तो वो Partnership कहीं नहीं कही जाती। The joining of two और more person is called partnership only. अगर दो लोग आपस में ज्वाइन होते हैं Partnership करने के लिए तभी उसे Partnership बोला जाएगा, अगर उनका मकसद है बिजनेस करना, और वो बिजनेस लीगल होना चाहिए, ऐसे नहीं कि आप इलीगल चीज के लिए Partnership कर रहे हो। एग्जाम्पल से बताती हूँ, ए और बी ने हंड्रेड टन ऑफ राइस खरीदे, चावल खरीदे, और उन्होंने आपस में बांट लिए, पचास टन ए ने ले लिए, पचास टन बी में ले लिए। तो ये पार्टनर्स नहीं हुए, वो को ओनर हुए उस चीज के, ठीक है, क्योंकि उनका मकसद आगे उसे बेचना नहीं है। लेकिन अगर उनका मकसद ये हो कि हम इन पचास-पचास टन को बेचेंगे आगे और प्रॉफिट शेयर करेंगे, प्रॉफिट कमाएँगे और प्रॉफिट एक दूसरे के साथ शेयर करेंगे, तब फिर हम उसे बोलेंगे कि उनमें Partnership है। लेकिन अगर वो बेचने के लिए नहीं, अपनी कंजप्शन के लिए खरीदते हैं, तो फिर वो Partnership नहीं होगी। तो बिजनेस का होना बहुत जरूरी है Partnership में। Next is contractual relationship. जो Partnership है वो हमारी स्टेटस से क्रिएट नहीं होती, वो कॉन्ट्रैक्ट से क्रिएट होती है। Partnership में आने के लिए पार्टनर्स में कॉन्ट्रैक्ट होना बहुत ज़रूरी है। पहले उनमें एग्रीमेंट बनता है, एग्रीमेंट, अ, अगर इन्फोर्सेबल हो जाता है तो फिर वो कॉन्ट्रैक्ट बन जाता है। तो दोनों में कॉन्ट्रैक्ट होना बहुत ज़रूरी है और it is important to have a contract between partners. Therefore those people who do not have the capability to enter into a contract can not become partners. जब मैंने इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट आपको कराया था तब मैंने आपको बताया था कि कॉन्ट्रैक्ट में आने के लिए पार्टीज जो है, एक तो माइनर नहीं होनी चाहिए, एक वो अनसाउंड नहीं होनी चाहिए पर्सन, मीन्स अच्छे बिल्कुल मेंटल कैपेबिलिटी होनी चाहिए, मेंटली, अ, अनस्टेबल नहीं होना चाहिए वो पर्सन, और उसको लॉ ने डिक्लेयर नहीं किया होना चाहिए इनएलिजिबल, ठीक है। तो ये तीन चीजें होना जरूरी है, तभी एक पर्सन कॉन्ट्रैक्ट कर सकता है। तो Partnership भी एक तरह से कॉन्ट्रैक्ट है, तो उसमें आने के लिए ये तीनों चीजें होना जरूरी है। मीन्स ये तीनों चीजें नहीं होनी चाहिए, माइनर नहीं होना चाहिए, मेंटली अनसाउंड नहीं होना चाहिए, ठीक है, और वो इनएलिजिबल नहीं होना चाहिए, तभी वो कॉन्ट्रैक्ट कर सकता है और तभी वो पार्टनर बन सकता है, ठीक है। लेकिन एक इसमें प्रावधान है माइनर का, कि जो माइनर होता है वैसे तो एलिजिबल नहीं है वो कॉन्ट्रैक्ट करने के लिए, तो इसलिए वो पार्टनर भी नहीं बन सकता। लेकिन सेक्शन थर्टी ऐसा कहता है कि माइनर को हम पार्टनर बना सकते हैं, लेकिन वो फुल फ्लेज पार्टनर नहीं होता है। क्यों? क्योंकि वो पार्टनर होता है सिर्फ प्रॉफिट में, वो लॉसेस शेयर नहीं करता, वो सिर्फ प्रॉफिट्स लेता है, तो फुल फ्लेज पार्टनर नहीं होता है। लेकिन हम उसे एडमिट कर सकते हैं एज अ पार्टनर। अदरवाइज और कोई भी पार्टनर बनने के लिए उसमें कंट्रैक्चुअल कैपेसिटी होना बहुत जरूरी है, तभी तो वो कॉन्ट्रैक्ट कर सकेगा ना। Next is profit motive and sharing of profit. Obviously आपका मकसद Partnership तभी कहलाई जाएगी अगर आपका मकसद है प्रॉफिट कमाना और उस प्रॉफिट को शेयर करना। If the objective of the partner is not earning the profit then it is not called as a partnership. अगर आपका मकसद प्रॉफिट कमाना नहीं है तो हम उसे Partnership नहीं कहेंगे। जैसे कि एग्जाम्पल से समझाती हूँ, अगर मोहन और सोहन जो है उनका मकसद है गरीबों की मदद करना, अगर वो एक एग्रीमेंट करते हैं कि हम ऐसा करेंगे, फूड आइटम्स जो है वो गरीबों को बेचेंगे on the no profit basis या फिर बहुत कम प्रॉफिट में बेचेंगे, तो यहाँ पर हम इसे Partnership नहीं बोलेंगे। क्यों नहीं बोलेंगे? क्योंकि वहाँ पे उनका मकसद प्रॉफिट कमाना नहीं है, उनका मकसद क्या है, गरीबों की मदद करना। तो Partnership में प्रॉफिट मोटिव होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है और फिर उस प्रॉफिट को हमने शेयर भी करना है पार्टनर्स के बीच में। Next is principal agent relationship. Partners में प्रिंसिपल एजेंट रिलेशनशिप होती है। इसका मतलब होता है just as a owner is responsible for any contract entered to by his agent operating with his, his limit of authority. जैसे कि एक ओनर जिम्मेदार होता है अपने एजेंट के सारे एक्शंस से, ठीक है, जो भी एजेंट काम करता है उसके लिए जिम्मेदार ओनर होता है अगर एजेंट अपनी अथॉरिटी के अंदर काम करता है। उसी तरीके से पार्टनर अपने एक्शन से सारे पार्टनर को बाइंड कर सकता है, ठीक है, मतलब एक पार्टनर के एक्शन से सारे पार्टनर जिम्मेदार होते हैं। मतलब in this way every partner plays a double role. यहाँ पे पार्टनर डबल रोल निभाता है, ओनर भी होता है और साथ में वो एजेंट भी होता है, क्योंकि एक पार्टनर जो है वो फर्म का भी एजेंट होता है और साथ में एक दूसरे का भी एजेंट होता है। इसको हम म्यूचुअल एजेंसी बोलते हैं, हम आगे पढ़ेंगे। Next is general characteristics. अब क्या जनरल Characteristics है? सबसे पहली है हमारी अनलिमिटेड लाइबिलिटी। ये तो सबसे इंपॉर्टेंट है, Partnership में लाइबिलिटी अनलिमिटेड होती है। इसका मतलब ये होता है कि अगर Partnership डिसॉल्व होती है, खत्म होती है, तो उस केस में अगर partnership firm की लाइबिलिटीज एसेट्स से ज्यादा है, ठीक है, तो मींस लाइबिलिटी ज्यादा है, उतने एसेट्स नहीं है, तो जो बचा हुआ अमाउंट होगा ना वो क्रेडिटर्स जो है वो किससे रिसीव करेंगे, रिकवर करेंगे, वो पार्टनर से रिकवर करेंगे। और यहाँ पर पार्टनर की पर्सनल प्रॉपर्टी भी बिक सकती है उन क्रेडिटर्स को पे करने के लिए। क्यों? क्योंकि लाइबिलिटी अनलिमिटेड है। Clear? Next is no separate entity. Partnership की कोई अपनी अलग पहचान नहीं होती, जो पहचान पार्टनर्स की है वही पहचान partnership firm की है, ठीक है। This means that all the contract connected with the firm are also applicable to the partner individually as well as collectively, ठीक है। तो जितने भी कॉन्ट्रैक्ट किए जाते हैं फर्म के साथ वो प-, म-, माना जाता है कि फर्म के साथ तो हुए हुए हैं, साथ में पार्टनर्स के साथ भी हुए हैं। क्यों? क्योंकि इसकी अपनी कोई अलग पहचान नहीं होती है partnership firm की, तो जुड़े हुए होते हैं पार्टनर्स और फर्म एक साथ। Next is business being carried on by all और एनी पार्टनर एक्टिंग फॉर ऑल। इसे म्यूचुअल एजेंसी के नाम से भी कई बार आपको पॉइंट मिलेगा, तो कंफ्यूज नहीं होना, ये वही चीज है। The business of a partnership may be carried on by all partner और वन और the more of the partners acting on behalf of all. तो जो Partnership का बिजनेस है, मतलब काम है, वो जरूरी नहीं है वो सारे पार्टनर्स भी कर सकते हैं या फिर एक या दो पार्टनर भी कर सकते हैं बाकियों के बिहाफ पे।
In a partnership business it is not essential that all the partners actively participate in the business. ये जरूरी नहीं है कि सारे ही पार्टनर्स काम करें। It is essential that the business is done on the behalf of all partners, लेकिन जो भी काम करेगा पार्टनर वो सबके बिहाफ पे काम करेगा। Thus the operation of the partnership can be by all partners. तो जो काम है वो सारे भी कर सकते हैं या फिर एक भी कर सकता है, लेकिन दूसरों की मर्जी से, दूसरों के कंसेंट से। Next is object of the business being lawful. ये तो सबसे इंपॉर्टेंट है कि जो आप मकसद, जिस मकसद से आपने Partnership बनाई है वो लीगल होनी चाहिए, वो लॉ ऑफ लैंड के अगेंस्ट नहीं होनी चाहिए, ठीक है, वो नेशनल इंटरेस्ट के अगेंस्ट नहीं होनी चाहिए। जैसे अगर दो लोगों ने Partnership करी कि हम चोरी करेंगे और जो भी प्रॉफिट होगा हम आपस में शेयर कर लेंगे, तो हम इसे Partnership नहीं कहेंगे। क्यों? क्योंकि यहाँ पे जो मकसद है वो पब्लिक पॉलिसी के अगेंस्ट है, वो लॉफुल नहीं है। Next is utmost good faith. ये सबसे इंपॉर्टेंट फीचर है कि पार्टनर्स के बीच में फेथ होना बहुत ज़रूरी है, और क्योंकि यही एक फाउंडेशन है Partnership का। अब गुड फेथ का क्या मतलब होता है? इसका मतलब होता है कि partner should give every type of information affecting the firm to another. Means जो भी पार्टनर को एक को इंफॉर्मेशन है वो दूसरे पार्टनर को भी वो इंफॉर्मेशन दे, मतलब कोई चीज़ छुपाए नहीं। और अगर कोई भी वो इंपॉर्टेंट डिसीजन लेने चाह रहा है तो वो दूसरे पार्टनर्स को भी कंसल्ट करे। क्यों? क्योंकि एक पार्टनर अपने एक्शन से दूसरे पार्टनर्स को भी बांध देता है, वो भी बाउंड हो जाते हैं। तो उसका फर्ज बनता है कि कोई भी एक्शन लेने से पहले, कोई डिसीजन लेने से पहले वो दूसरे पार्टनर्स को भी आ, जो है उनका भी कंसल्टेशन ले और उनको सारी इंफॉर्मेशन दे। तो अटमोस्ट गुड फेथ होना बहुत ज़रूरी है। Next is restriction on transfer of interest. अपने अपनी जो Partnership, जैसे एक पार्टनर है, ठीक है, वो ऐसे नहीं है कि अपना अपना Partnership छोड़ दे और अपनी जगह पे किसी और को पार्टनर बना दे, तो ऐसा नहीं होनी चाहिए। आप अपने इंटरेस्ट को ट्रांसफर नहीं कर सकते बिना दूसरे पार्टनर से पूछे। It is clear that the basis of the partnership is mutual faith, मतलब आपस में भरोसा होना बहुत जरूरी है। कोई भी पार्टनर अपना इंटरेस्ट जो है वो बिना दूसरे पार्टनर से पूछे किसी दूसरे को नहीं दे सकता। वो ऐसे नहीं कह सकता कि आज के बाद मेरी जगह पे अब ये पार्टनर है। क्यों? क्योंकि सारे जो पार्टनर्स होते हैं वो किसी नए पार्टनर को तभी एक्सेप्ट करेंगे, पहले वो देखेंगे कि क्या ये भरोसेमंद है, ठीक है, तो वो अपने इंटरेस्ट को ट्रांसफर नहीं कर सकता बिना दूसरे पार्टनर से पूछे। अब आ जाओ, ये तो थी हमारी features, आई होप आपको क्लियर हो गई होंगी। अब आ जाओ kinds of partnership. Partnership अब कितने तरह की होती है? First is partnership at will. Will का मतलब होता है इच्छा से, ठीक है। जो Partnership अपनी इच्छा से कभी भी बनाई जा सकती है और कभी भी डिसॉल्व कर सकते हैं, उसको बोलते हैं partnership at will. If the duration of the partnership has not been defined in the contract, अगर कॉन्ट्रैक्ट में, अगर जो Partnership एग्रीमेंट आपने करा है, अगर उसमें आपने Partnership की ड्यूरेशन नहीं लिखी है, मींस आपने ये नहीं लिखा कि दो साल के लिए होगी, चार साल के लिए होगी, कोई ड्यूरेशन नहीं लिखी है, और पार्टनर कभी भी आ सकते हैं और कभी भी Partnership मतलब बना सकते हैं और कभी भी Partnership को डिसॉल्व कर सकते हैं, तो फिर हम कहेंगे कि वो Partnership एट विल होगी।
सेक्शन 7 कहता है Indian Partnership Act का कि पार्टनर्स कभी भी इस तरीके की Partnership को टर्मिनेट कर सकते हैं, कभी भी इसे खत्म कर सकते हैं और कभी भी इसे स्टार्ट कर सकते हैं अगर हमारी Partnership एट विल है। नेक्स्ट इज पर्टिकुलर Partnership और Partnership for a particular venture. ये जो Partnership होती है किसी पर्टिकुलर काम के लिए होती है, जैसे ही वो काम पूरा होता है Partnership भी खत्म हो जाती है। सेक्शन 8 कहता है the partnership form for, for some specific object, किसी पर्टिकुलर मकसद के लिए बनाई जाती है और जैसे ही अटेन हो जाता है, अटेन मतलब पूरा हो जाता है वो मकसद, प्री डिटर्मिन्ड का मतलब होता है पहले से ही डिसाइडेड, पहले से ही डिसाइडेड कोई मकसद अगर वो पूरा हो जाता है जब, तो वो Partnership भी खत्म हो जाती है, क्योंकि वो Partnership सिर्फ उसी पर्पस के लिए ही बनाई गई होती है। जैसे कि एग्जांपल से बताती हूँ, दो लोगों ने जॉइंटली एक कॉन्ट्रैक्ट करा कि हम बिल्डिंग जो है वो कंस्ट्रक्ट करेंगे, ठीक है, तो उन्होंने Partnership करी आपस में। The contract is for particular venture, मतलब पर्टिकुलर काम के लिए थी, पर्टिकुलर कि हम बिल्डिंग कंस्ट्रक्ट करेंगे। जैसे ही बिल्डिंग कंप्लीट होगी उनका कॉन्ट्रैक्ट खत्म हो जाएगा, क्योंकि कॉन्ट्रैक्ट बना ही वो पर्टिकुलर वेंचर के लिए था, पर्टिकुलर काम के लिए था। तो जैसे ही बिल्डिंग कंप्लीट हो जाएगी वो कॉन्ट्रैक्ट भी खत्म हो जाएगा और वो Partnership भी खत्म हो जाएगी। तो ये हो गई हमारी एग्जाम्पल पर्टिकुलर Partnership की। Next is partnership for a fix period. अब ये नाम से ही पता चल रहा है, Partnership जो फिक्स पीरियड के लिए बनाई जाती है, जैसे 2 साल, 3 साल, 2 महीने, 4 महीने। अब इसको हम बोलते हैं, अ, partnership for a fix period, क्योंकि ये पर्टिकुलर पीरियड के लिए होती है। For example, 2 person make a contract to provide hotel facilities to the visitors, uh, to an exhibition in Delhi which is for the period of 2 months. दो लोग थे, उन्होंने आपस में एग्रीमेंट करा, कॉन्ट्रैक्ट करा कि हम होटल फैसिलिटी प्रोवाइड करेंगे, कहाँ पे, दिल्ली में कोई एग्जीबिशन होने वाली है, वहाँ पे जितने भी विजिटर आएँगे उनको होटल फैसिलिटीज देंगे। दो लोगों ने आपस में ही एग्रीमेंट करा और ये एग्जीबिशन कितने टाइम तक चलेगी, 2 महीने तक चलेगी, तो 2 महीने का हमारा एग्रीमेंट होगा। तो और फिर जो भी उसमें से प्रॉफिट होगा हम आपस में शेयर कर लेंगे। तो यहाँ पे जो con-, contract of partnership है वो फिक्स पीरियड के लिए, 2 महीने के लिए है, ड्यूरेशन गिवन है, क्योंकि एग्जीबिशन की ड्यूरेशन कितनी है, 2 महीने। तो जैसे ही 2 महीने पूरे होंगे वो Partnership भी खत्म हो जाएगी। Clear? Next is general partnership. General partnership normal partnership होती है जो हमारी Indian Partnership Act 1932 के अंदर बनती है और जिसमें जो है पार्टनर्स की लायबिलिटी अनलिमिटेड होती है। Next is limited partnership. अब लिमिटेड Partnership, देखो लिमिटेड Partnership को आप एलएलपी से कंफ्यूज मत करना, वो अलग चीज है। लिमिटेड Partnership में दो तरह के पार्टनर्स होते हैं, फर्स्ट जनरल पार्टनर होता है और सेकंड हमारा स्पेशल पार्टनर होता है। The general partner, uh, liability is unlimited. अब इसमें क्या होता है लिमिटेड Partnership में, इसमें एटलीस्ट एक पार्टनर होता है जो जनरल पार्टनर होता है जिसकी लायबिलिटी अनलिमिटेड होती है और बाकी जितने भी पार्टनर्स होते हैं उन सब की लायबिलिटी हमारी लिमिटेड होती है। क्लियर?
Next is legal partnership. जो लीगल Partnership होती है, those partnership which work according to the provisions of Indian Partnership Act, जो Partnership सारे उन प्रोविजंस को फॉलो करती है जो कि Indian Partnership Act 1932 में गिवन है, उसे हम लीगल Partnership बोलेंगे। और जो Partnership उन एक्ट को फॉलो नहीं करती है, उन प्रोविजंस को, वो इलीगल हो जाएगी। अब इलीगल भी कई तरीकों से होती है। कौन-कौन सी कंडीशन है? If the purpose of the establishment of the partnership is illegal, अगर आपका मकसद ही गलत है जिसके लिए आपने Partnership बनाई है। जैसे मैंने अभी एग्जांपल दी थी कि चोरी के लिए दो लोगों ने Partnership करी कि हम चोरी करेंगे और जो भी प्रॉफिट होगा उसे आधा आधा शेयर कर लेंगे, तो यहाँ पर ये Partnership इलीगल है। या फिर अगर आपकी Partnership कुछ ऐसी है जो पब्लिक पॉलिसी के अगेंस्ट है, मीन्स जो पब्लिक के अगेंस्ट है, इसमें भी आप वो थेफ्ट वाली एग्जाम्पल दोबारा लिख सकते हैं कि चोरी वाली एग्जाम्पल, या फिर आपने कुछ इस तरीके से Partnership करी किसी की, मतलब किसी, किसी से अगर हम, अ, अ, ज़बरदस्ती उससे पैसे वसूलेंगे और फिर उसको प्रॉफिट की तरह उसे आधा आधा शेयर कर लेंगे, तो ये पब्लिक पॉलिसी के अगेंस्ट है, तो ये भी Partnership हमारी इलीगल Partnership हो जाएगी। या फिर अगर आपके पार्टनर्स दो से कम हो जाते हैं या फिफ्टी से ज़्यादा हो जाते हैं, तो उस केस में भी Partnership इलीगल हो जाएगी। या फिर आपके पास अगर आपकी पार्टनर्स जो है उसमें से कोई पार्टनर ऐसा है जो आपके एनिमी कंट्री से है, ठीक है, पहले जब Partnership हुई थी तब तो वो लीगल थी, तब वो देश हमारा दुश्मन नहीं था, लेकिन बीच में वॉर डिक्लेयर हो गई और वो देश हमारा दुश्मन डिक्लेयर हो गया, एनिमी कंट्री बन गया, तो उस केस में अगर वो पार्टनर उस कंट्री से है तो फिर भी वो Partnership इलीगल हो जाएगी, क्योंकि उसमें वो पार्टनर है जो कि एनिमी कंट्री से है। क्लियर? I hope आपको आप, आज का टॉपिक बिल्कुल क्लियर हो गया होगा। इन केस अगर आपको फिर भी कोई डाउट रह जाता है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। और हाँ, अगर आप लोगों को मेरा पढ़ाया हुआ समझ आता है और आप आगे फर्दर भी मुझसे पढ़ना चाहते हैं तो आप मेरी Video को लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। So thank you.